वीडियो में हम बात करेंगे जी एंटरटेनमेंट के Q4 के रिजल्ट के बारे में। Q4 का रिजल्ट आ गया है, मीडिया सेक्टर की एक कंपनी है जी एंटरटेनमेंट, और आज एनडीटीवी के भी रिजल्ट आने वाले हैं। दोनों के रिजल्ट आपको एनालिसिस यहाँ पर हमारे चैनल में मिलेगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फ्री है हर बार की तरह, नहीं किया तो कल फ्री की चीज़ छोड़नी नहीं चाहिए। साथ ही में एक फ्री ऑप्शन सीरीज़ ज़ीरो से चल रही है, मतलब जिसको ऑप्शन का ओ भी नहीं आता उसको पूरा ऑप्शन सिखा दिया जाएगा, मतलब वैसा ऑप्शन की सीरीज़ चल रही है। उसके दो पार्ट ऑलरेडी आ गए हैं और काफ़ी सारे पार्ट आने बाकी है। तो उसके लिए सिंपल सी बात है भाई साहब, आपको चैनल को करना पड़ेगा सब्सक्राइब, जो कि फ्री है। सारे रिजल्ट के क्विक एनालिसिस यहाँ पर आपको मिलते हैं, और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना तो बनता ही है। बात करते हैं डिविडेंड की। <clears throat> एक ढाई रुपये का डिविडेंड दे दिया भाई साहब, बहुत बड़ा डिविडेंड दे दिया, ढाई रुपये का डिविडेंड दे दिया। और ये वही कंपनी है, I guess काफ़ी सारे लोग जो स्टॉक मार्केट से रिलेटेड है वो जी बिजनेस को देखते होंगे, तो उन्हीं की ग्रुप कंपनी है जी एंटरटेनमेंट। तो इनके रिज़ल्ट आ गए हैं। इनके ईयरली रिज़ल्ट आते हैं क्या भाई साहब? ऐसे क्वार्टरली ये रहे, हाँ क्वार्टरली रिज़ल्ट ये रहे। थोड़े रिज़ल्ट का क्वालिटी थोड़ा अजीब सा है, चेक कर लेते हैं कि कैसे रिजल्ट आए हैं। सबसे पहले बात करें, सारे फिगर्स आपको रुपीज़ इन लैक्स में आते हुए देखने को मिलेंगे। इनकम की बात करें तो टू लाख का इनकम आया है, last quarter two lakh thirteen thousand था। Year on year seven lakh fifty two thousand से सिक्स लाख नाइन्टी टू थाउजेंड पर आया है, तो इनकम गिरती हुई आई है। ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पे इनकम गिरती हुई आई है। एक्सपेंस की बात करें one lakh thirty five thousand last quarter one lakh forty eight था। ईयर ऑन ईयर की अगर हम बात करें तो सिक्स लाख से जो है वो अब फाइव लाख नाइनटीन थाउजेंड का आ गया है। तो एक्सपेंस को भी उन्होंने काफ़ी तेज़ी से घटाया है। और एक एक्सेप्शनल आइटम है, एक एक्सेप्शनल आइटम है जो आपको तीन हज़ार रुपीज़ इन लैक्स का एक वन टाइम इनको कुछ लॉस हुआ है। तो profit and tax for the period की अगर हम बात करें तो जो प्रॉफिट एंड टैक्स जो प्रॉफिट एंड टैक्स है वो 43 लाख का आपको आता हुआ देखने को मिला। लास्ट क्वार्टर 44 का था। Year on year 75 rupees in lakhs से 75,000 रुपीज़ इन लैक्स से one lakh twelve thousand rupees in lakhs का है। तो ईयर ऑन ईयर काफ़ी अच्छा है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी अच्छा है। अगर आप इनका जो वन टाइम एक एक्सेप्शनल आइटम का घाटा हुआ था तीन हज़ार रुपीज़ इन लैक्स का, तो अगर वो आप ऐड कर दोगे तो ये फोर्टी सिक्स के आसपास आता है, forty six forty seven thousand rupees in lakhs में वो प्रॉफिट आया था। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी बढ़ा है। Year on year fantastic growth आई है, हाफ से डबल हो गया है, मैं ऑलमोस्ट डबल हो गया है, एग्जैक्टली डबल तो नहीं। बात करते हैं ईपीएस की, तो ईपीएस से भी आपको पता चल जाएगा 7.83 के ईपीएस से 11.67 का हो गया और 4.62 के ईपीएस से 4.55 का हो गया। वो वन टाइम लॉस की वजह से हुआ है, वरना वो होता नहीं, वो वरना वो आपको नॉर्मल ही दिखता, थोड़ा बढ़ा हुआ ही दिखता है। इनफैक्ट ओवरऑल रिजल्ट आपको थोड़े अच्छे आते हुए देखने को मिले, लेकिन हाँ ये इतना स्टॉक परफॉर्म करता नहीं है, मीडिया सेक्टर इतना ज़्यादा परफॉर्म करता हुआ दिखता नहीं है। तो अगर किसी के पास है तो ऊपर आवे तो थोड़ा आप उसमें पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो। इन्वेस्टमेंट के लिए आपको और भी अच्छे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे, ऐसा मेरा ओपिनियन है। मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड एडवाइज़र नहीं हूँ, तो मेरे बोलने के बाद आपको कोई प्रॉफिट लॉस होता है वो आपकी जिम्मेदारी है, आप आपके एक बार फाइनेंशियल एडवाइजर कंसल्ट कर लीजिएगा। लेकिन मैं इस सेक्टर से थोड़ा बाहर रहने की ही सलाह दूंगा। और भी काफ़ी अच्छे अच्छे स्टॉक्स हैं जिनमें आप इन्वेस्ट कर सकते हो। अगर किसी के पास है तो वो थोड़ा होल्ड करे, और अगर थोड़ा आपको ऊपर की वैल्यू आती हुई देखने को मिलती है तो थोड़ा इसमें से निकलने की भी आप चेष्टा रख सकते हैं। बाकी ओवरऑल कंपनी बढ़िया है, एज सच कोई इशू आपको आता हुआ देखने को नहीं मिल रहा है। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।